सो क्वेश्चन नंबर वन है, पॉलिटिक्स किसकी रचना है बताइए। किसकी रचना है पॉलिटिक्स? तो पॉलिटिक्स है एरिस्टोटल की रचना, मतलब अरस्तु की रचना। देखिए अरस्तु तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व यूनानी दार्शनिक थे। वे प्लूटो के शिष्य, वे सिकंदर के गुरु थे। उनका जन्म कहाँ पर हुआ था? स्टेगेरिया नामक नगर में हुआ था। अरस्तु ने भौतिकी, अध्यात्म, कविता, नाटक, संगीत, तर्कशास्त्र, राजनीति शास्त्र, नीति शास्त्र, जीव विज्ञान सहित कई विषयों पर रचना की है। अरस्तु ने अपने गुरु प्लूटो के कार्य को आगे बढ़ाया। अरस्तु ने अपने गुरु प्लेटो प्लेटो के कार्य को आगे बढ़ाया और जीव विज्ञान का father of father of bot zoology किसको कहा जाता है? इन्हीं को कहा जाता है, एरिस्टोटल या अरस्तु को। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान स्वामी सहजानंद सरस्वती का संबंध किससे था? किससे था? स्वामी सहजानंद सरस्वती का संबंध किसान संगठन से था। किससे था? किसान संगठन से था। तो 1936 में स्वामी सहजानंद सरस्वती की अध्यक्षता में पहला अखिल भारतीय किसान संगठन बना। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना किसके नेतृत्व में की गई? आचार्य नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में। किसके? आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना जयप्रकाश नारायण, आचार्य नरेंद्र देव के नेतृत्व में। तो उन्नीस सौ चौंतीस में आचार्य नरेंद्र देव और जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किन जगहों पर समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? कहाँ कहाँ पर बताइए। तो बलिया में थी, मिदनापुर में भी थी, सतारा में भी थी, झांसी में नहीं थी। झांसी को करिए एलिमिनेट तो, तो इसका आंसर हो जाएगा one three four. One three four. उन्नीस सौ बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान संयुक्त प्रांत कोमा बिहार कोमा पश्चिम बंगाल कोमा उड़ीसा कोमा आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और महाराष्ट्र के अनेक भागों में ब्रिटिश शासन लुप्त हो गया। पूर्वी उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में कोमा बंगाल के मिदनापुर जिले में और तामलुक और बम्बई के सतारा जिले जैसे कुछ क्षेत्रों में क्रांतिकारियों ने समानांतर सरकारें बना ली। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बंद अर्थव्यवस्था किसे कहा जाता है? बंद अर्थव्यवस्था किस प्रकार की अवस्था है? तो ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें ना तो निर्यात होता है और ना ही आयात होता है, बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। तो ना निर्यात होगा ना आयात होगा तो बंद ही है, क्लोज्ड इकोनॉमी। तो बंद अर्थव्यवस्था है, क्लोज्ड इकोनॉमी के अंतर्गत विदेशों से व्यापार नहीं होता है। अर्थात बंद अर्थव्यवस्था वाले देश ना तो किसी अन्य देश के साथ वस्तु एवं सेवाओं का आयात करते हैं और ना ही करते हैं निर्यात। वहीं खुली अर्थव्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसमें अन्य राष्ट्रों के साथ वस्तुओं और सेवाओं तथा बहुधा वित्तीय परिसंपत्तियों का भी व्यापार किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, भुगतान संतुलन के संबंध में नीचे दिए गए युग्मों में से कौन सा से सही सुमेलित है या है बताइए।
व्यापार घाटा, व्यापार घाटा मतलब आयात जो है वो निर्यात से अधिक हो। अदृश्य व्यापार क्या होता है? सेवाओं का व्यापार है। गैर उत्पादन आय, नॉन फैक्टर इनकम, पर्यटन की। तो नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करके सही उत्तर चुनना है। तो व्यापार घाटा आयात जो है निर्यात से अधिक हो, करेक्ट है। अदृश्य व्यापार मतलब सेवाओं पर व्यापार और नॉन फैक्टर इनकम मतलब पर्यटन की इनकम। तो सारे के सारे करेक्ट हैं, तो डी हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए उपरोक्त तीनों युग्म जो है सही सुमेलित हैं। जब किसी देश का निर्यात आयात से अधिक होता है, निर्यात का मतलब है ले जाना और आयात का मतलब है चीज़ों को अपने देश में लाना, तो व्यापार अधिक होता है। और जब आयात निर्यात से अधिक है तो व्यापार घाटा होता है। भुगतान संतुलन के अंतर्गत सेवाओं के व्यापार को अदृश्य व्यापार कहा जाता है क्योंकि उसे सीमाओं को आर पार नहीं देखा जाता। और अदृश्य व्यापार के अंतर्गत उत्पादन आय मतलब फैक्टर इनकम और नॉन फैक्टर इनकम आते हैं। उत्पादन आय के अंतर्गत विदेशों में हमारी परिसंपत्तियों पर ब्याज, लाभ और लाभांश में से भारत में विदेशी परिसंपत्तियों से उनकी आय घटाने पर प्राप्त होता है। तथा गैर गैर उपादान आय के अंतर्गत जहाजरानी, बैंकिंग, बीमा, पर्यटन, सॉफ्टवेयर इत्यादि सेवाएँ आती हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूरी की पूरी explanation, अच्छे से पॉज मार के पढ़ लीजिए दो तीन बार। क्वेश्चन नंबर सेवन है, किसी देश का अदायगी संतुलन मतलब भुगतान संतुलन किसका व्यवस्थित अभिलेख है? क्या है भुगतान संतुलन? एक देश से दूसरे देश को पूंजी का संचालन करना, एक देश की सरकार और दूसरे देश की सरकार के बीच आर्थिक लेन देन, किसी वर्ष में एक देश द्वारा निर्यात की गई वस्तु। देखिए है तो कुछ इसी, इसी के जैसा मिलता जुलता, लेकिन करेक्ट जो डेफिनेशन है वो क्या है? किसी निर्धारित समय के दौरान, ध्यान देना, किसी निर्धारित समय के दौरान सामान्यतः एक वर्ष में, कितने वर्ष में? एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन। समझ में आ गया होगा। किसी निर्धारित समय के अंदर, समय भी है एक, और एक वर्ष में किसी देश का समस्त आयात और निर्यात का लेन देन कहलाता है भुगतान संतुलन। तो भुगतान संतुलन में किसी खास समय अवधि में, खासकर एक वर्ष में, खासकर एक वर्ष में एक देश के निवासियों और शेष विश्व के बीच वस्तुओं सेवाओं के वस्तुओं सेवाओं और संपत्तियों के आयात निर्यात का विवरण दर्ज होता है। भुगतान संतुलन में दो मुख्य खाते होते हैं, कौन-कौन से? चालू खाता और पूंजी खाता, मतलब करंट अकाउंट और capital account. Question number eight है, विश्व बैंक की सुलभ ऋण खिड़की किस संस्था को कहा जाता है? बताइए किस संस्था को कहा जाता है विश्व बैंक की सुलभ ऋण खिड़की? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष मतलब I M F, international monetary fund है, इसके बाद भी कुछ और है, या फिर अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम है, या अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी है, या भारतीय विकास एजेंसी है, बताइए। तो विश्व बैंक की सुलभ ऋण खिड़की क्या होना चाहिए? आई बी आर डी होनी चाहिए या अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम होना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी। तो विश्व बैंक की सुलभ ऋण खिड़की अंतर्राष्ट्रीय विकास एजेंसी को कहा जाता है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय मतलब इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी आईडीए को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, विधान परिषद का सभापति किसे त्यागपत्र देता है? तो जिस प्रकार लोकसभा का अध्यक्ष उपाध्यक्ष को त्यागपत्र देता है, उपाध्यक्ष अध्यक्ष को त्यागपत्र देता है, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को, उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को, उसी प्रकार विधान परिषद अगर है ना किसी स्टेट में, तो वो जो उसका सभापति है वो उपसभापति को त्यागपत्र देता है। तो विधानसभा का जो सभापति है वो उपसभापति को अपना त्यागपत्र देता है। क्वेश्चन नंबर टेन है, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो कितनी है? बाईस भाषाएं आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है।
ग्यारहवा प्रश्न है, राज्य के अस्तित्व में आने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन कौन से सही सुमेलित नहीं है? राज्य के अस्तित्व में आने के संदर्भ में कौन कौन सही सुमेलित नहीं है? गुजरात 1960, महाराष्ट्र उन्नीस सौ बासठ, पंजाब उन्नीस सौ छियासठ, सिक्किम उन्नीस सौ चौहत्तर, झारखंड सन 2000 में। तो कौन कौन सही सुमेलित नहीं है बताइए इसमें। तो इसमें महाराष्ट्र उन्नीस सौ बासठ यहाँ पर गलत लग रहा है और सिक्किम उन्नीस सौ चौहत्तर यहाँ पर गलत लग रहा है। गलत लग रहा है क्या है ही, तो ये आंसर हो जाएगा इसका। दूसरा चौथा गलत है। तो देखिए महाराष्ट्र उन्नीस सौ बासठ नहीं उन्नीस सौ साठ है और गुजरात उन्नीस सौ साठ है, पंजाब उन्नीस सौ छियासठ करेक्ट है, सिक्किम उन्नीस सौ चौहत्तर नहीं पचहत्तर है और झारखंड पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, भारतीय संविधान में अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने की शक्ति किसके पास है? तो केंद्र की सरकार के पास है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है अपशिष्ट विषय पर कानून बनाने की शक्ति। देखिए संविधान के अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस में अपशिष्ट शक्तियों के संबंध में प्रावधान है कि इस विषय पर कानून बनाने का अधिकार संसद के पास है, मतलब केंद्र सरकार के पास है। यह प्रावधान भारत ने कनाडा के संविधान से ग्रहण किया है। संविधान की सातवीं अनुसूची में विषयों को तीन सूचियों में बांटा गया। कितने विषयों, कितनी अनुसूचियों में या सूचियों में? तीन सूचियों में, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। संघ सूची पर कानून बनाएगी केंद्र की सरकार, राज्य सूची पर कानून बनाएगी राज्य की सरकार और समवर्ती सूची पर कानून बनाएगी केंद्र और राज्य दोनों सरकारें। यदि कोई ऐसा विषय जिस पर कानून बनाना है और केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच ठन जाती है, तो इस प्रकार जो मतलब जो चलेगा इसमें केंद्र सरकार की चलेगी और इस प्रकार जो कानून बनाया जाएगा उसे ना तो संघ सूची में रखा जाएगा, ना राज्य सूची में, ना समवर्ती सूची में, उसको अपशिष्ट विषय के रूप में रख दिया जाएगा, उसको अपशिष्ट विषय के रूप में रख दिया जाएगा। ध्यान देना। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन से विषय समवर्ती सूची में शामिल हैं? तो शांति, युद्ध एवं शांति तो संघ सूची का विषय है, संघ सूची का विषय तो कर दीजिए एलिमिनेट, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। और यहाँ पर जो वैदेशिक मामले हैं वो भी संघ सूची का विषय है, तो थर्ड भी नहीं हो सकता, थर्ड किस किसमें, ये भी नहीं हो सकता। तो आंसर सिंपल निकल गया, दूसरा तीसरा, सॉरी दूसरा चौथा पांचवा। तो मजदूर संघ समवर्ती सूची का विषय है, वन समवर्ती सूची, शिक्षा समवर्ती सूची, तो कौन सा हो गया? दूसरा हो गया, चौथा हो गया और पांचवा हो गया, ये हो गया इसका आंसर। तो दूसरा चौथा पांचवा, मजदूर संघ हो गए, वन हो गए, शिक्षा से संबंधित विषय समवर्ती सूची में शामिल हैं, जबकि युद्ध और शांति, विदेशी मामले संघ सूची के विषय तथा स्थानीय स्वशासन राज्य सूची का विषय है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है पूरी की पूरी explanation. क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय अपशिष्ट शक्तियों में शामिल है? कौन सा इनमें से अपशिष्ट शक्तियों में शामिल है? शराब, साइबर कानून, विदेशी व्यापार या मुद्रा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका, साइबर कानून अपशिष्ट शक्तियों में शामिल है, जबकि शराब जो है ना राज्य सूची तथा विदेशी व्यापार एवं मुद्रा संघ सूची का विषय है। तो विदेशी व्यापार संघ सूची का विषय है, मुद्रा भी संघ सूची का विषय है और शराब जो है वो राज्य सूची का विषय है और अपशिष्ट विषय यहाँ पर साइबर कानून। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के फलस्वरूप क्या क्या परिवर्तन आया? भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के फलस्वरूप फलस्वरूप क्या क्या परिवर्तन आया? राष्ट्रीय एकता का जन्म हुआ, भाषाई एकता में वृद्धि हुई, देश लोकतंत्र की ओर बढ़ा। बताइए कौन कौन से परिवर्तन आए? तो तीनों के तीनों यहाँ पर जो हैं वो करेक्ट हो जाएंगे। राष्ट्रीय एकता का जन्म हुआ, भाषाई एकता में वृद्धि हुई, देश लोकतंत्र की ओर बढ़ा। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय संघ सूची का है? तो कौन सा होगा इनमें संघ सूची का विषय? बंदरगाह होगा या वाणिज्य और व्यापार होगा? बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सार्वजनिक स्वास्थ्य तो नहीं हो सकता। संघ सूची का विषय कौन सा होना चाहिए इसमें, बंदरगाह या फिर वाणिज्य, ट्रेड और व्यापार? तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। बंदरगाह जो है वो संघ सूची का विषय है तथा अन्य सभी विषय राज्य सूची के विषय हैं। राज्य सूची का मतलब पुलिस जो है वो राज्य सूची का विषय, व्यापार एवं वाणिज्य राज्य सूची का विषय, सार्वजनिक स्वास्थ्य भी राज्य सूची का विषय और बंदरगाह विदेशी मामले संघ सूची के विषय होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, संविधान में कौन सा संशोधन ग्रामीण स्वशासन से संबंधित है? तो तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1992 ग्रामीण स्वशासन से संबंधित है और चौहत्तरवां संविधान स्वशासन स्थानीय स्वशासन या नगर पालिकाओं से संबंधित है 1993। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बयानवे ग्रामीण स्थानीय स्वशासन से संबंध रखता है, जबकि चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे शहरी स्थानीय स्वशासन से संबंध रखता है। ये दोनों अधिनियम सन उन्नीस सौ तिरानवे में ही लागू हुए थे भाई। क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन शहरी स्थानीय निकाय नगर पालिकाओं से संबंधित है? तो अभी तो बताया चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम 1993। तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन शहरी स्थानीय निकाय या नगर पालिकाओं से संबंध रखता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, बागवानी कृषि पैदा की जाती है केवल खाद्य फसलें, खाद्येतर फसलें, नकदी फसलें या चारा फसलें। तो बागवानी कृषि पैदा करती है किस प्रकार की फसलें? हाँ, केवल खाद्य फसलें तो होगा नहीं बागवानी कृषि में, नकदी फसलें होगा, क्या होगा खाद्यान्न? तो बागवानी कृषि के अंतर्गत केवल नकदी फसलें ही पैदा की जाती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अंतिम प्रश्न इस सेट का ये, निम्नलिखित में से कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट, कुछ भी समझ लो। इसका आंसर है कील नहर। क्या है इसका आंसर? कील नहर। तो कील नहर जो है बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर से जोड़ती है। तो ट्वेंटी क्वेश्चन थे ये, ट्वेंटी क्वेश्चन। अगर सेवनटीन और एटीन तक स्कोर है तो तैयारी अच्छी है।